नुरातरी आते ही महानगर के विभिन प्रतिश्चित जगो सहीट अन्य स्थानों पर माद दुर्गा की प्रतीमा हजारों की संख्या में सरधालों इस्थापित कर सरधा भाव से पूजा अर्चना करते हैं दस्वी के दिन माद दुर्गा को नदियों एवं तालावों में विसर्जित किया जाता है। कोट और NGT के कड़े आदेशों के अनुपालन में नदियों को प्रदुशित होने से रोकने के लिए माद दुर्गा का प्रतिमा विसर्जित करने का प्रशासन ने वैकल्पित व् राप्तिनदी के किनारे राजगार पर 3 पोख्रे बनाय जा रहे हैं। राप्तिनदी का पानी, पंपिंग सेट के माध्यार से पोख्रों में भरा जा रहा है। जिसमें माध दूर्गा की प्रतीमा बेसरजित किया जायेगा। इस संबन में गोरक पुन्यू सन्वादाता से बात करते हुए नगर आयुक्त प्रेम प्रकास सिंग ने कहा करते है। प्रतिमाओं के लिए तीन जगहों पे आस्थाई तालाब बनाए गए हैं जिसमें राज घाट पे जो है नगर नियम पे द्वारा तीन बड़े तालाबों का निर्माड किया गया है एक बड़े तालाब का निर्माड डोमिनगर में किया गया है और पाचवे तालाब का निर्माड जो है यहाँ पे महरी पूर के आगे फुल के ठीच पहले दाहिनी तरफ कराये जा रहा है ये भी आज साम तक के अकल तक बन के तयार हो जाएगा सुप्रीम कोर्ट के निर्देश हैं कि मुर्तियों का विसर्जन नदियों में न करके तलाबों में किया जाए तो उसकी करवाई की जा रही है पूरा प्रयास है कि सारी मूर्तियों को यहां लेके आए जाए विशेज कर जो सहर की मूर्तिया निकलती है उनका विशरजन जो है सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइन्स के अनुरूप जो है नगर निकम कराने के लिए तैयारी किया है और लगबक सभी तपोखरे तैयार हो च करें है